नमस्ते मैं अर्शना अर्थे अल्ट्रा कुकरी में आप सभी का स्वागत करती हूँ जब भी हमारे घर में पुजा रेती है सत्यना रंड जी की तबी भगवान को भोग शड़ा जाता है प्रशात का शीरा तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ प्रशात का शीरा प्रशात को बनाने के लिए लगने वाली सामगरी है एक कटोरी सुजी लिया है एक कटोरी देसी गी एक कटोरी चीनी दो कटोरी मिल्क लिया है दूद लिया है काजू और किश्मिश लिये बदाम कटिंगर के लिए है गार्निशिंग के लिए इलाईची पावडर है आधा शुरू करना है कि एक कटोरी गी लेंगे यहां पर देसी लिया है अगर अब साधा गी यूज़ करेंगे तो भी चलेगा लेकिन प्रसाद है तो प्यूर चाहिए जैसे थोड़ा सा ये घी पीघलने के बाद हम इसमें डालेंगे सूजी एक कटोरी सूजी लेते हैं और इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं इसका कलर थोड़ा चेंज होना चाहिए जैसे हम ये भून रहे हैं तब तक हम क्या करेंगे दूद को उबाल लेते हैं एक कटोरी अगर सूजी लेते हैं तो दो गटोरी हमें दूद लेना है और इसे अच्छी तरह से उबलने देना है और इसका कदर चेंज होना चाहिए सूजी का तब तक हमें इसे भून लेना है तब तक हम रहा देखेंगे दूद उबल रहा है तो हम इसमें डालेंगे केसर बन फोर्ट इस्पून लिया है दूद उबल चुका है तो हम गैस बन कर देते हैं सूजी का कलर भी चेंज हो गया है अब हम इसमें उबाला हुआ दूद डाल देंगे गैस कम कर देना है अब इसे अच्छी तरह से सोख होने देना है जो दूद है वो सूजी में मिल जाना चाहिए देखिए पूरा ये सोख हो गया है अब इसमें जाएगी चीनी एक कटोरी चीनी अब इसमें डालेंगे काजू और किश्मिश आधा चमच इलाईजी पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है काजू और किश्मिश हम स्टार्ट में इसलिए नहीं डाल रहे है क्योंकि वो जल जाते हैं अब इससे हम पाच मिनिट के लिए ढग देंगे पाच मिनिट हो चुके हैं देखते हैं प्रशादी का शीरा रेडी है क्या शीरा हो चुका है गैस बन कर देते हैं अच्छी तरह से खुश्बू फैल चुके हैं यहां पर अब हम इसे प्लेटिंग कर लेंगे प्रशादी के शीरे में एक खासियत है कि हमेशा जबी भी हम भगवान के लिए बोग चड़ाने के लिए शीरा बनाते हैं तो उसकी टेस्ट अलगी होती है प्रशादी का शीरा रेडी है इसके उपर जाएगा गार्णीशिंग के लिए इसके उपर हम बदाम डाल देते हैं प्रशाद का शीरा तैयार है आपके घर में कभी भी सत्यदन की पूजा हो या शुभावसर हो तो आप इसे अवश्य बनाएगे ऐसी आजसान और इंट्रेस्टिंग रेसीपी सिखने के लिए आप अल्ट्रा कुकरी को सब्सक्राइब कीजिए